angel number आपको क्यों दिखते हैं, कब दिखते हैं, कैसे दिखते हैं, कहाँ कहाँ दिखते हैं, स्पेशली 1111 दिखता है तो उसका क्या मतलब होता है, double one double one, double two double two, double three double three, या स्पेसिफिक कुछ angel numbers, कुछ ऐसे नंबर जो आपको बार बार दिख रहे हैं, कौन आपको गाइड कर रहा है, कैसे आपको गाइड कर रहा है। बहुत सारे सवाल आते हैं ना मन में, आपके कमेंट्स, आपका डीएम भरा हुआ है इस सवालों से कि इन एंजल नंबर का मेरे लिए क्या मतलब है, मेरा काम तो हो नहीं रहा, फिर ये एंजल नंबर मुझे दिख क्यों रहे, मुझे आंसर मिल नहीं रहा, लेकिन ये आ रहे हैं, इसका क्या मतलब है। तो दोस्तों आज हम इस बारे में चर्चा करेंगे ताकि आपको आसान भाषा में समझ में आ जाए कि इनका क्या मतलब है, इनके साथ हमें क्या करना चाहिए। जब भी ऐसे एंजल नंबर हमें दिखने लगे तो हमें उस समय क्या करना चाहिए, कैसे रिएक्ट करना चाहिए, क्या प्रार्थना करनी चाहिए, सवालों के जवाब को हमको कैसे ग्रहण करने चाहिए, हमें जीवन में आगे क्या करना चाहिए। और एक बहुत ज़रूरी बात कि आपको तो दिख रहा है पर कुछ लोगों को नहीं दिखता, तो जिन्हें नहीं दिख रहा है उनके अंदर भी एक क्वेश्चन होता है कि हमें क्यों नहीं दिख रहा, उसे तो दिख रहा है, इन्हें तो दिख रहा है, आपको तो दिख रहा है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं angel numbers को लेकर के, जिन्हें आज मैं आसान भाषा में आपको समझाऊंगा। तो बने रहिए और हो सके तो एक पेन और पेपर ले लीजिए ताकि इन पॉइंट्स को आप क्लियर कर सकें। नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। सबसे पहले कि डबल वन डबल वन या कोई भी एंजल नंबर किन्हें दिखता है, किन्हें गाइडेंस मिल रहा है एंजल्स के द्वारा या universe के द्वारा, सवाल ये है। तो इसका जवाब है जो लोग भी अपनी spiritual journey में आगे बढ़ रहे हैं, जिनका भी स्पिरिचुअल हेल्थ आगे बढ़ रहा है, जिनके अंदर भी आध्यात्मिक ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, चाहे वो नाम जप से हो, चाहे वो ध्यान से हो, चाहे वो योग से हो, चाहे वो सेवन चक्रा प्रैक्टिस से हो, चाहे केवल थर्ड आई प्रैक्टिस से हो, चाहे हीलिंग टेक्निक्स को सीखते हुए हो, चाहे विपश्यना कर रहे हो, चाहे अनापानसति कर रहे हो, चाहे समाधि का अभ्यास कर रहे हो। खैर ये तो बहुत आगे की बात हो गई, लेकिन कैसे भी कैसे करके आप अपने हायर सेल्फ से जुड़ने की कोशिश कर रहे हो, आप universe से अलाइन होने की कोशिश कर रहे हो, और क्योंकि अब आप अलाइन हो चुके हो, आप कहीं ना कहीं उस रास्ते में आगे बढ़ चुके हो, आपको गेट में एंट्री मिल चुकी है। यही इस बात का मतलब है कि अब आपको आपके एंजल्स आपको कुछ नंबर्स के द्वारा हिंट कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि तुम्हारी एंट्री हो चुकी है, अब हम तुम्हें देख चुके हैं, अब हम दोनों एक साथ हैं। ये universe आपको समझा रहा है कि अब मैं आपके साथ हूँ, तुम मेरे साथ हो, मैंने तुम्हें अपना लिया है। अब सारी परीक्षाओं के लिए रेडी हो जाओ, जो भी तकलीफें तुम्हारे जीवन में है उसे पूरे विश्वास और आस्था के साथ, मजबूती के साथ डट कर सामना करो और आगे निकल आओ, क्योंकि आगे मैं तुम्हारे लिए खड़ा हूं। बहुत अच्छी बात कही ना। अब इसे और अलग तरीके से समझते हैं। जो लोग भी कोई भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक कर रहे हैं, चाहे वो वाटर हीलिंग टेक्निक कर रहे हों, चाहे वो टू कप मेथड कर रहे हों, चाहे वो जर्नल लिख रहे हों, चाहे वो अफर्मेशन कर रहे हों, चाहे वो विजुअलाइजेशन कर रहे हों, चाहे वो ध्यान में उतर के कर रहे हों, चाहे वो थर्ड आई में उतर करके कुछ भी मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें angel numbers ज़रूर दिखते हैं, खासकर 111, 1111 या 1111, कई नामों से जाना जाता है। इसे आप एक अच्छे लाइन से समझ लीजिए कि जो 11 नंबर होता है numerology में हम इसे समझते हैं, इसे मास्टर नंबर कहते हैं। 11 नंबर मास्टर नंबर होता है। इसके बारे में मैंने बहुत अच्छे से समझाया था जब 11 नवंबर की बात हुई थी, मतलब 11 नवंबर मतलब 11-11 की बात हुई थी, मतलब कि नवंबर 11वां महीना होता है, 11 तारीख, 11वां महीने का 11 तारीख में जब हमने चर्चा की थी तब मैंने ये बताया था कि 11 मास्टर नंबर होता है, बहुत शक्तिशाली नंबर होता है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक numerology में सबसे ताकतवर नंबर जिसे कहते हैं वो होता है एक, सूर्य का नंबर। एक और एक ग्यारह और ग्यारह और ग्यारह डबल वन डबल वन। तो ये बहुत शक्तिशाली एंजल नंबर है जिसे हम 1111 कहते हैं, डबल वन डबल वन कहते हैं। अब सवाल आता है किसे नहीं दिखता, किसे क्यों नहीं दिखता? सीधी सी बात है, जिनके अंदर विश्वास नहीं है, जो मानना ही नहीं चाहते उन्हें नहीं दिखता। दूसरा, जिन्हें जवाब चाहिए ही नहीं उन्हें नहीं दिखता। तीसरा, जो अभी तक अलाइन नहीं हो पाए हैं universe से, वो कोशिश तो कर रहे हैं पर अलाइन नहीं हो पा रहे। और जैसे कि बाइबल में लिखा है ना, जो मांगेगा उससे मिलेगा, जो खटखटाएगा उसके लिए खोला जाएगा, और जो ढूंढेगा वो ही पाएगा। अलग-अलग तरीके से इसे बोला जाता है, बट कोर मीनिंग यही है कि जो ढूंढेगा वही पाएगा। अब मुद्दे वाली बात है, ये क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है? सिंपल सी बात है, आप अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट हो रहे हो, आप इस यूनिवर्सल पावर से कनेक्ट हो रहे हो, आप अपने गाइडेड एंजल से कनेक्ट हो रहे हो, आप अपने स्पिरिट गाइड से कनेक्ट हो रहे हो, आप अपने एंसेस्टर से कनेक्ट हो रहे हो। इनमें से कोई ना कोई ऐसा सोल है, ऐसी कोई ना कोई पावर है जिससे आप डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फॉर्म में कनेक्ट हो रहे हो, जिसकी वजह से ही आपको एंजल नंबर दिखते हैं। एंजल नंबर स्पेसिफिक भी हो सकते हैं, जैसे कि 437, ये कोई एंजल नंबर है क्या? है। अगर ये आपको मल्टीपल टाइम दिख रहा है तो वो आपका एंजल नंबर है। किसी के लिए वो एंजल नंबर नहीं होगा, पर डबल वन डबल वन एक ऐसा एंजल नंबर है जो माना हुआ एंजल नंबर है, हर कोई इसे स्वीकार कर चुका है, हर हीलर इसे मानता है।
अब समझिए कि इससे आपको आंसर कैसे मिलता है, क्योंकि बहुत लोगों को कंफ्यूजन है इससे आंसर हम कैसे लें, है ना। <laughs> कि भाई दिख तो रहा है, मेरे काम बन भी नहीं रहे, मैं बैठा हुआ हूँ, बस दिख रहा है, तो इसका मैं उपयोग करूँ तो करूँ कैसे? बहुत सिंपल टेक्निक बता रहा हूँ। जब कभी भी देखो, सबसे पहली बात तो आपको प्रेजेंट मोमेंट पे बने रहना सीखना होगा, क्योंकि जो वर्तमान में है वही परमात्मा के साथ है। एक बहुत अच्छी लाइन है कि वर्तमान में ही परमात्मा का वास है, ना पास्ट में ना फ्यूचर में। तो यदि आप वर्तमान में रहेंगे तभी आप इन संकेतों को देख पाएंगे, और जब आप वर्तमान में रहना सीख जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके अंदर कोई ना कोई क्वेश्चन हमेशा रहता है जीवन को लेकर के, मुझे अभी क्या करना है, मुझे इसे खरीदना है या उसे खरीदना है, मुझे उसके साथ रिलेशनशिप में रहना है या नहीं रहना है, या मुझे ये चीज़ खरीदना है या नहीं खरीदना है। कोई भी और कैसे भी क्वेश्चन आपके हो सकते हैं। और आपको कभी-कभी ये होता है कि क्वेश्चन होते ही नहीं, लेकिन एक असमंजस होती है इस जीवन में, क्या करना है, कैसे करना है, कुछ करूं या ना करूं, आलस्य बना होता है। तो उस कंडीशन में आप देखना, जब भी आपको डबल वन डबल वन दिखेगा, जब भी आपके एंजल नंबर आपको दिखेंगे, उसी समय आपको कोई ना कोई मैसेज आ रहा होगा, चाहे वो रेडियो से, आप गाड़ी में घूम रहे, रेडियो में कोई गाना बज रहा है, उस गाने का कोई लाइन है जो आपको मैसेज के फॉर्म में मिल जाएगा, कोई होर्डिंग है और उस होर्डिंग में कोई स्लोगन लिखा हुआ है तो उससे आपको मैसेज मिल जाएगा, और आप देखेंगे आपका नज़र उस स्लोगन पे पड़ता है और अचानक आपका एंजल नंबर पे पड़ता है, दोनों एक साथ कनेक्ट होंगे। हम्म, आ, आप कोई बुक पढ़ रहे हैं, आपको अचानक से आपका घड़ी दिखता है डबल वन डबल वन, या आपकी गाड़ी के मीटर में दिखता है डबल वन डबल वन, स्पीडोमीटर में दिखता है डबल वन डबल वन, या सामने चल रही किसी गाड़ी में दिखता है डबल वन डबल वन। मेरे साथ तो इतने सारे इंसिडेंट्स हुए हैं, जैसे कि ये देखिए, ये सब मैंने खुद ही स्पॉट किया है और ध्यान रहा है इसलिए फोटो ले लिया, वीडियो ले लिया, अदरवाइज इतने सारे मैंने देखे हैं। और दिन में एक या दो बार तो मुझे डबल वन डबल वन ज़रूर से दिखता है, चाहे वो घड़ी में हो चाहे वो कहीं भी हो। तो उसी समय आप कोई बुक पढ़ रहे हैं, बुक का वो पेज में आपको कोई आंसर मिल जाएगा और अचानक आप देखेंगे टाइम वही हुआ होगा या कहीं कुछ लिखा होगा। हाँ, कई सारे नंबर्स के बीच में आपको डबल वन डबल वन क्लियर दिख जाएगा। हाँ, कई बार तो ऐसा भी होता है, इसे भी स्वीकार करेंगे आप कि बहुत सारे नंबर्स में यहाँ पे, यहाँ पे एक, यहाँ पे तीन, या फिर यहाँ पे दो, यहाँ पर दो, एकदम आपकी दोनों आंखें एक साथ सबको देखेंगी। मतलब इतने सारे नंबर्स में से, इतने सारे लिखावट में से आप उसे पकड़ेंगे।
जैसे बुक में बहुत सारी चीज़ें लिखी होती है और यहाँ पे डबल वन है, वहाँ पे डबल वन है, आपकी आँखें कनेक्ट कर लेगी उससे। तो एंजल्स ऐसे ही आपको गाइड करते हैं। आ, कोई फिल्म चल रही होगी और फिल्म में हीरो ने विलन को कुछ कह दिया या विलन ने हीरो को कुछ कह दिया, हीरोइन ने हीरो को कुछ कह दिया, और उसी समय आप देखते हैं कि आपका एंजल नंबर बना हुआ है। कोई भी angel number double two double two भी हो सकता है, जो आपको मल्टीपल टाइम दिख रहा है वो आपकी फीलिंग्स आपको पहले ही समझ में आ जाती है कि कौन सा नंबर आपको बार बार दिख रहा है। हम्म? और एक बार नहीं, वो मैसेज आपको कई बार मिलेगा, कई तरीके से मिलेगा, तो आपको अपने आप बिलीव हो जाएगा। क्रॉस टेली ज़रूर कर लीजिएगा अगर विश्वास ना हो तो, दूसरे मैसेज का वेट कर लीजिएगा अगर विश्वास ना हो तो। लेकिन अगर आप वर्तमान में रहेंगे, जैसे चेस मत करते रहना, खोजते मत रहना, डेस्परेट नहीं होना, बस वर्तमान में बने रहना और आपको आराम से ही आंसर मिलेंगे। अब अगला सवाल ये बनता है कि जब भी ये मैसेज हमें मिले या फिर जब भी हमें जो नंबर्स दिखें तब हमें क्या करना चाहिए। मैंने इस पर एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, इसे ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने अच्छे से समझाया कि कैसे विश मांगना है, कैसे थैंक्स गिविंग करना है, कैसे हमें एंजल्स के साथ कनेक्ट करना है। लेकिन यहाँ पे शॉर्ट में समझ लीजिए कि जब भी आपको आपके angel numbers दिखने लगे तो आप उस टाइम रुक करके थैंक यू बोलें और अपना कोई विश मांग लें। याद रखना, एक ही विश बार बार मांगना है जब भी, क्योंकि जैसे ही आपने एक बार विश मांगा आपको कुछ ही समय में दूसरी बार वही एंजल नंबर दिखेगा। 24 घंटे में, 48 घंटे में ज़रूर दिखेगा और दोबारा भी वही विश मांगना, कम से कम 45 बार एक ही विश को बनाए रखना और आप देखेंगे कि कैसे उस विश की तरफ आपको नए-नए रास्ते मिलने लगेंगे, कैसे आप बरकत करने लगेंगे, कैसे आप आगे बढ़ने लगेंगे। तो ये था 1111। इस पर कई बार हमारी चर्चा हो चुकी है, angel numbers पे कई बार हमारी चर्चा हो चुकी है और चर्चा हम करेंगे क्योंकि आपके क्वेश्चंस इतने प्यारे होते हैं कि उनका जवाब देना बहुत अच्छा लगता है। आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। <laughs> मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते है जी।